चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज से। BLOOD RELATION का आखिरी टाइप है ये, ठीक है? और आखिरी टाइप में हम एक पजल का भी सवाल डाले हुए हैं, ठीक है? और पीपीटी सॉरी पीडीएफ जो है आपके सवाल का, इसके अलावा जो सवाल है उसके सवाल का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया गया है। तो चलिए चलते हैं डायरेक्ट हम लोग सवाल पे, ज्यादा देर नहीं करते हुए सवाल पे आएंगे। टाइप वन टाइप टू हम लोग पढ़ चुके थे ना जी, हाँ। तो किस पे आते हैं आप लोग? टाइप थ्री पे। देखिए टाइप थ्री का ये पहला सवाल है और इससे पहले तक हम लोग क्या पढ़े थे? टाइप वन, जिसमें हम लोग कैसे बनाते थे सवाल को, बताइए जल्दी बताइए कैसे बनाते थे, कुछ ध्यान में आ रहा है? फैमिली ट्री के अनुसार, है ना। फिर टाइप टू पर आए, उसमें क्या था? सिंबल के अनुसार हमको रिलेशनशिप दे देता था और उस सिंबल के अनुसार हमको सवाल को बनाना था, उसमें भी फैमिली ट्री का ही इस्तेमाल किए। लेकिन ये जो सवाल है ये थोड़ा अटपटा है, इसमें आप इस टाइप के सवाल के बहुत सारे आप वीडियोस देखिएगा कि कौन बता सकता है, कौन बता सकता है, इस टाइप से होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, आप भी बता सकते हैं, हम भी बता सकते हैं, लेकिन दोनों मिलकर बताएंगे। और फर्स्ट वीडियो अगर आप नहीं देखे हैं तो फर्स्ट वीडियो देखिए हमारा, सेकंड वीडियो देखिए हमारा। फर्स्ट वीडियो में हम पहला चीज यही समझाए थे आपको कि BLOOD RELATION में जब तक आप उस बात को अपने अंदर नहीं अडॉप्ट कीजिएगा, यानी कोई एक रिलेशनशिप अपने आप को अडॉप्ट नहीं कर पाइएगा, तब तक BLOOD RELATION बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है बच्चा लोग। तो टाइप थ्री वही है। टाइप थ्री में क्या होगा कि एक इंसान की ओर इशारा करते हुए या एक आदमी से कहते हुए, एक औरत से कहते हुए, इस टाइप से सवाल जो रहता है वो टाइप थ्री में हमने डाला है। और टाइप थ्री का जो पहला सवाल है आपके सामने ये है, क्या कर रहा है? एक आदमी की ओर इशारा करते हुए एक औरत ने कहा। तो देखिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज जो इसमें समझने वाली चीज होती है, इसमें दो लोगों की का जिक्र हो रहा है, है ना, दो लोग हैं इसमें। इन दो लोगों के बीच का जो संबंध है वो हमको देखना है, है ना। तो कह रहा है एक आदमी की ओर इशारा करते हुए एक औरत ने कहा, कह कौन रहा है ये ध्यान में रखना है। कौन कह रहा है बाबू? औरत कह रही है। और किसके बारे में कह रही है? उस आदमी के बारे में कह रही है। और क्या कह रही है वो भी देखिए। एक आदमी को इशारा करते हुए एक औरत ने कहा उसकी माता, इस लाइन को भी थोड़ा सा छोड़ देते हैं क्योंकि उसकी माता है वो आदमी का जिक्र हो रहा है। फिर क्या कर रहा है, उसकी माता जो है मेरी मां की इकलौती पुत्री, वो औरत बोल रही है, क्या बोल रही है? तो औरत आप खुद बन जाइए, हम औरत बन जाते हैं सवाल के लिए, ठीक है, ज्यादा हंसिए मत, ठीक है, औरत बन जाते हैं हम। क्या कर रहा है, मेरी मां की इकलौती पुत्री है, यानी अगर हम औरत हैं तो मेरी मां की इकलौती पुत्री कौन होगी बताइए? अगर हम औरत हैं, फीमेल जेंडर हैं, तो मेरी मां की इकलौती पुत्री कौन होगी? मैं स्वयं। और मैं स्वयं कौन हूं?
उस आदमी की माँ, है ना, क्या कर रहा है? उसकी माता, उसकी माता क्या है? मेरी माँ की इकलौती पुत्री है। तो मेरी माँ की तो इकलौती पुत्री कौन हो गई? मैं स्वयं हो गई। और मैं स्वयं कौन हूँ? उसकी माता। तो हमसे पूछ रहा है वह औरत, यहाँ पे सवाल गलत लिखा हुआ है, उस आदमी, यहाँ उस आदमी से किस प्रकार संबंध रखती है? तो बताइए आदमी का औरत से क्या संबंध होगा? तो वह औरत बोला है ना, फोकस कीजिए किस पे कह रहा है, वह औरत उस आदमी से किस प्रकार संबंधित है, यानी आदमी के नजर से किसको देखना है बाबू? औरत को देखना है। तो बताइए औरत क्या हो जाएगी? वह औरत आदमी से किस प्रकार संबंधित है, तो औरत क्या हो जाएगी? माना बाबू। आया समझ में? चलिए आगे सवाल, चलिए क्या आया हमारा आंसर? मां आया। लेकिन ये हुआ उसके लिए जो कुछ जानते हैं, ठीक है। हमें मालूम है कि अगर आप हमारे वीडियोस को देख रहे हैं तो सीखने के लिए देख रहे हैं, तो सीखने के नजर से अगर देख रहे हैं तो फिर से हम लोग टाइप वन का सहारा लेंगे। और टाइप वन का सहारा कैसे लेंगे बाबू? देखिए क्या कर रहा है, मेरी मां की इकलौती पुत्री, मेरी, देखिए मेरी मां, ठीक है, और मेरी मां की इकलौती पुत्री, इकलौती पुत्री, तो मेरी मां की इकलौती पुत्री कौन होंगी? मैं स्वयं। ऐसे बनाइए टाइप वन का इस्तेमाल करते हुए, यानी डायग्राम को इस्तेमाल करते हुए, जो मैं स्वयं हो गई, और कौन हूं मैं स्वयं? उसकी माता। किसकी माता? उस आदमी की माता। और आदमी की माता कौन है भाई? स्वयं। स्वयं का मतलब मैं खुद। मैं खुद जब उस आदमी की माता हो गई तो वो आदमी क्या हुआ मेरा? पुत्र। और मैं क्या हो गई? माता। आंसर क्या आएगा बाबू? माता। आया समझ में? तो ऐसे सोचिए, जिस तरीके से टाइप वन हम लोग पढ़े आसानी से, टाइप टू पढ़े, उसी तरीके से टाइप थ्री डायग्राम का इस्तेमाल कीजिए। अब देखिए यहाँ पे डायग्राम का इस्तेमाल बहुत अच्छा होगा। और हम बार बार बोलते हैं कि हम लोग का जो क्वेश्चन इवॉल्व करता है धीरे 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 पढ़ना है, धीरे धीरे सीखना है। क्या करा है, यदि x जो है y के पुत्र के पुत्र का भाई है, तो देखिए यहाँ पे कुछ बोला है क्लियर नहीं बोला है, लेकिन ये हमको बोला है कि y के पुत्र, तो जो टाइप वन में हम लोग पढ़े थे, पहला वीडियो जो BLOOD RELATION का डाला हुआ है, उसमें अगर ध्यान से आप देखिएगा तो y के पुत्र, अगर आज फर्स्ट टाइम आप वीडियो देख रहे हैं तो भी आप समझ सकते हैं y का पुत्र, अगर कोई मेरा पुत्र होगा तो वो क्या होगा, हमसे ऊपर के हमसे नीचे, ऑब्वियसली हमसे नीचे। तो y के, मान चलो कोई ये पुत्र है, y के पुत्र के पुत्र, यानी इसका भी पुत्र, का भाई का भाई, कौन है भाई? एक्स, यदि एक्स जो है वाई के पुत्र के पुत्र का भाई, यानी यहाँ पे कौन आ जाएगा? एक्स। वाई के, यदि एक्स क्या कर रहा है? वाई के पुत्र के पुत्र का भाई है। ठीक है तो डायग्राम यही बनेगा ना बाबू? टाइप वन, अगर नहीं आप पढ़े हैं, फिर से इसी तरीके से इसीलिए इसलिए भी हम फिर से दोबारा समझा रहे हैं, नहीं समझ में आ रहा है, टाइप वन में जाइए, उसमें Basic से पढ़ाया हुआ है, इसमें भी Basic ही हम पढ़ा रहे हैं। ध्यान से देखिए, वाई के पुत्र का पुत्र, यानी मेरे पुत्र का पुत्र, तो हमसे नीचे ही जा, चला जाता जा, जाएगा। और उसका भाई कौन है बाबू? एक्स। तो अब हमसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है? एक्स का वाई से क्या संबंध है? एक्स का ना किससे? वाई से। तो अगर वाई के नजर से देखेंगे तो ये मेरा बेटा, मेरे बेटे का बेटा है ना, ये भी क्या होगा? मेरे बेटे का ही बेटा ना होगा जी, ये भी क्या होगा? मेरे बेटे का बेटा। तो मेरे बेटे का बेटा कौन होगा बताइए? मेरे बेटे का बेटा क्या होगा बताइए जल्दी, क्या होगा? पोता ना जी, जिसको इंग्लिश में क्या कहेंगे? ग्रैंडसन। एक चीज और आता है जो हम आपको पिछले वीडियो में पढ़ा है, नाती, है ना। इन दोनों में क्या अंतर है आप हमको कमेंट करके जरूर बताइएगा, और इसका जवाब पिछले वीडियो में भी डाला हुआ है, ठीक है। खैर हम ही बता देते हैं। देखिए, हम हम जब जन्म लेते हैं तो दो लोगों से मिलकर जन्म लेते हैं ना जी, एक मां और एक पिता। पिता से जो रिश्ता मिलता है हमको वो पैटर्नल कहलाता है, और माता से जो मिलता है वो क्या कहलाता है? मैटरनल कहलाता है। तो मां के अगर नजर से हम ऊपर जाएंगे तो वो नाना नानी कहलाते हैं, और नाना नानी के नजर से अगर हमको देखा जाएगा तो वो क्या कहा जाएगा? नाती और नतनी, ठीक है। यहां अंतर है, इंग्लिश में सब समान होता है, इसलिए हम शुरू वीडियो में ही बोले हैं कि इंग्लिश में BLOOD RELATION मत पढ़िए, हिंदी में समझिए। फिर अगर पिता के थ्रू जाते हैं तो उसको पैटर्नल रिश्ता कहा जाता है। तो पिता के पिता के नजर से अगर हमको देखा जाएगा तो क्या कहा जाएगा? नाती नतनी नहीं, पोता पोती, ठीक है। खैर, तो क्या सवाल हो जाएगा बाबू आंसर यहाँ पे? पोता। अगर वही यहाँ पे एफ ऑप्शन दे देता नाती और ग्रैंडसन, तब आप कंफ्यूज कर जाते हैं, जो इंग्लिश वाले स्टूडेंट हैं हमारे वो कंफ्यूज कर जाते हैं कि सर यहां भी ग्रैंडसन वहां भी ग्रैंडसन। लेकिन हमको ये चीज ध्यान में रखना है कि मेरा रिश्ता वाई से किस रूप में है? पिता के पिता के रूप में या माता के रूप में, है ना। पिता से ऊपर हम जा रहे हैं तो पिता से जब भी ऊपर जाएंगे वो पैटर्नल कहलाता है, और पैटर्नल में जो भी मिलेंगे हमको, हमको क्या बोलेंगे लोग, क्या बोलेंगे? पोता पोती, ठीक है। खैर मेरा मेल जेंडर था इसलिए पोता, आंसर क्या हो गया? पोता। आया समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट सवाल है, एक महिला की ओर इशारा करते हुए एक आदमी ने कहा, उसके इकलौते भाई का पुत्र मेरी पत्नी का भाई है। सवाल ध्यान से पढ़िए, फिर से पढ़िए। देखो, इस टाइप का सवाल जब भी आता है, लाउड होके, दो बार, तीन बार, जब तक नहीं समझ में तब तक पढ़िए। क्या करा है? एक महिला की ओर इशारा करते हुए, एक महिला की ओर इशारा करते हुए कौन? एक आदमी कह रहा है, क्या कह रहा है? उसके इकलौते भाई का पुत्र। किसके इकलौते भाई का पुत्र बाबू? उस महिला के। तो महिला के इकलौते भाई का पुत्र, यानी महिला के भाई का पुत्र, महिला के भाई का पुत्र, है ना जी, पुत्र नीचे ही होगा। मेरी पत्नी का भाई है, मेरी पत्नी का भाई, तो ये मैं, ये मेरी पत्नी और ये कौन हो जाएगा? उसका भाई, है ना। तो अब बताइए क्या पूछ रहा है, महिला का आदमी से संबंध क्या है, महिला का आदमी से क्या संबंध है? तो देखिए ये किस रूप में जाएगी, चचेरी ममेरी फुफेरी सास के रूप में जाएगी, है ना। ध्यान से देखिएगा क्या करा, फिर से एक बार सवाल। एक महिला की इशारा करते हुए एक आदमी ने कहा उसके इकलौते भाई का पुत्र, उसके इकलौते भाई का पुत्र जो है क्या है, मेरी पत्नी का भाई है। तो मेरी पत्नी का भाई मेरा कौन होगा? साला। और मेरे साले के पिता क्या कहलाएँगे? मेरे ससुर। और मेरे ससुर की बहन क्या कहलाएँगी? मेरी सास के ही सेंस में जाएँगी। तो आंसर क्या हो जाएगा बाबू? F number mother in law. है समझ में? काफी कॉम्प्लेक्स रिश्ता होता है, लेकिन अगर आप टाइप वन देखें हैं, हमारा BLOOD RELATION का पहला वीडियो देखे हैं, तो आपका सब चीज आसान हो गया होगा, क्योंकि हमने एक एक रिश्ते को तोड़ मरोड़ के समझाया है उसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक आदमी का चित्र देखते हुए हर्ष ने कहा उसकी माता उसके पिता के पुत्र की पत्नी है। खैर, एक आदमी का चित्र देखते हुए हर्ष कह रहा है, क्या कर रहा है कि उसकी माता, उस आदमी की माता, अभी छोड़ देते हैं हम, उसके पिता के पुत्र की पत्नी, यानी हर्ष के पिता के पुत्र की पत्नी कौन होगी? हर्ष के पिता के, मतलब हर्ष भी हो सकता है वो पुत्र या कोई और पुत्र हो सकता है, की पत्नी क्या कहलाएगी? उसके पिता की बहू, और उसकी क्या हो सकती है बताइए, भाभी या उसकी पत्नी। ठीक है, तो कह रहा है एक आदमी का चित्र देखते हुए हर्ष ने कहा उसकी माता जो है उसके पिता के पुत्र की पत्नी है। तथा देखिए ये अगर लाइन नहीं जोड़ता तो हमको क्या मानना था कि कोई और भी उसका भाई हो सकता है और उसकी पत्नी हो सकती, उसी का वो पत्नी हो सकती है, लेकिन यहाँ पे एक क्लियर बोल दिया, तथा उसका कोई भाई व बहन नहीं है, कोई भाई बहन नहीं है, यानी वो हर्ष की ही पत्नी होगी। हर्ष की जब पत्नी होगी तो क्या करे, उसकी माता है वो, उस आदमी की माता, उसकी माता कौन है? हर्ष की पत्नी। तो हर्ष क्या हो जाएगा? पिता। तो हमसे क्या पूछा सवाल, हर्ष किसका चित्र देख रहा है? तो जब हम पिता हो गए, हम उस आदमी का चित्र देख रहे हैं जो मेरा पुत्र है, तो क्या होगा? किसका हम लोग चित्र देख रहे हैं बाबू? उसके पुत्र का। तो आंसर क्या हो जाएगा? एक नंबर। आया समझ में? देखिए ये जो सवाल दिया हुआ है, ये सवाल आपके पीडीएफ में हम भेज दिए हैं, इसका हम प्रॉपर तरीके से आपको सॉल्यूशन करवाएंगे। ये BLOOD RELATION से रिलेटेड सवाल है, लेकिन ये इसको पजल में रखा जाता है, पजल में गिना जाता है, ये पजल का सवाल है, ठीक है। इसको भी हम सॉल्व करा देंगे एक दस मिनट के वीडियो में, ठीक है, दस मिनट पांच मिनट का वीडियो एक बना के डाल देंगे। लेकिन हम आज आपको इसलिए नहीं बताएंगे ताकि हम आप पे छोड़ रहे हैं कि आप तो पूरा BLOOD RELATION पढ़ लिए आज, आज हमारा आखिरी ये टॉप टाइप है, तो आप बना के हमको कमेंट जरूर कीजिए। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, अगर आप देखते हैं आपको लगता है अच्छा तो आप कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। चलिए आगे सवाल पे हम लोग चलते हैं। इससे रिलेटेड तीन सवाल है बाबू, तीन चार, उसको बना के आपको भेजना है हमको, और उस सवाल को हम एक छोटे से वीडियो में, इसके बाद एक और वीडियो में डालेंगे, ठीक है। एक और सवाल क्या करा, एक लड़की को इशारा करते हुए समीर ने कहा वह मेरे दादाजी के इकलौते पुत्र की बेटी है। अच्छा, मेरे दादाजी की इकलौती पुत्र कौन होंगे जी, बताइए। मेरे दादाजी के, अपने आप पे हम बार बार बोल रहे हैं कि सवाल को अपने आप पे ढालिए, इस टाइप का खास करके सवाल। मेरे दादाजी के इकलौता पुत्र कौन होंगे? मेरे पिताजी। मेरे पिताजी की बेटी कौन होगी? मेरी बहन। तो लड़की का समीर से क्या संबंध है? भाई बहन का रिश्ता है। तो लड़की कौन होगी? बहन। कितना इजी था। फिर से जब भी सवाल आए अपने अंदर ढालिए और कोई एक रिश्ता एडॉप्ट कर लीजिए, खुद खुद बन जाएगा। क्या बोला है? वह मेरे दादाजी की इकलौते पुत्र, मेरे दादाजी की इकलौती पुत्र यानी मेरे पिता, मेरे पिता की बेटी मेरी बहन। तो अगर वो मेरी बहन हो गई तो मैं क्या हो गया? भाई। तो हम, हम दोनों के बीच में क्या रिश्ता हो जाएगा? भाई बहन का। चलिए एक और सवाल है। एक तस्वीर की ओर दिखाते हुए कृष्णा ने कहा, है ना जी, उसके पिता मेरी माँ की बहन का पुत्र है, उसका पिता। एक तस्वीर की ओर दिखाते हुए कृष्णा ने कहा, कृष्णा कह रहा है क्या है, उसका पिता यानी उस तस्वीर वाले का पिता क्या है, मेरी माँ की बहन का पुत्र। अच्छा, मेरी माँ की बहन कौन होगी, जल्दी बताइए। मेरी माँ की बहन, माँ की बहन कौन होती है? माँ की बहन को हम लोग क्या कहते हैं, मौसी, है ना जी। अब माँ के भाई को मामा, पढ़ाए थे ना टाइप वन के वीडियो में। मामी, मामा किसको लेके आते हैं, मामी को, और मौसी मौसा को। खैर सवाल पे आते हैं, क्या कर रहा है, उसके पिता मेरी माँ की बहन का पुत्र, मेरी माँ का बहन का पुत्र, मेरी माँ के बहन का पुत्र, तो मेरा क्या हो जाएगा, कजन। मेरी माँ के बहन का पुत्र मेरा कजन कहलाएगा। क्या कर रहा है, उसका पिता है, यानी उस तस्वीर वाले का ये कौन है, पिता, यानी इसके नीचे भी उसका पुत्र होगा या पुत्री होगी, ठीक है। तो क्या कह रहा है, कृष्णा का तस्वीर से क्या संबंध है, तो कृष्णा का तस्वीर से क्या हो जाएगा, भतीजा भतीजी, है ना जी। जेंडर क्लियर नहीं है, लेकिन अगर ऑप्शन में भतीजी दिया हुआ है तो थोड़ा सा सोच सकते हैं। फिर से अगर देख लेते हैं, एक तस्वीर की ओर इशारा की ओर दिखाते हुए कृष्ण का उसका पिता मेरी हाँ, तो जेंडर क्लियर नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बाबू, ई नंबर। ऐसे होना चाहिए था क्या आंसर, भतीजी या क्या होना चाहिए था, भतीजा, इसका आंसर होना चाहिए था। है समझ में कोई दिक्कत यहां तक? चलिए अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं। अरे ये तो thank you हो गया, यानी ये रहा आपका टाइप थ्री। अगर आपको अच्छा लगता है, बार बार हम बोलते हैं, तो वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि वीडियो में कब क्या आपको अच्छा लग जाए और कब क्या आपको समझ में आ जाए और कौन सा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए ये आप भी नहीं जानते हैं। और जो भी सवाल हम लोग कराते हैं बाबू, वो उस लेवल से कराते हैं ताकि आपका एग्जाम निकल जाए। एग्जाम ही तो निकालना है ना आपको, आपको जॉब करना है, है ना। तो अच्छे से पढ़िए और हमारे वीडियोस को देखिए, पूरा देखिए, क्योंकि अगर आप टाइप वन नहीं देखे हैं तो टाइप टू में दिक्कत होगा, टाइप थ्री में दिक्कत होगा। अगर टाइप टू नहीं देखिएगा तो टाइप थ्री में भी थोड़ा सा दिक्कत होगा। तो सारे वीडियो देखिए, जो भी छोटा छोटा वीडियो आता है वो भी देखिए। हाँ, अगर आप ये टाइप थ्री का ये पूरा वीडियो नहीं देखिएगा तो कैसे पता चलेगा कि इस वीडियो में एक पजल भी डाला हुआ है और उस पजल को हम अगले वीडियो में बना के दिखाएंगे आपको। लेकिन उससे पहले आप लोग को उस पजल को बना के हमें कमेंट करना है, मैसेज करना है, ठीक है। हमारा टेलीग्राम चैनल भी है successdotcom Patna. तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Thank you.